हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, नमस्कार, जय हिंद। मैं आपका जीएस एजुकेटर Rohit Kumar स्वागत करता हूं wifistudy studios which is a part of Unacademy. तो शाम के सात बज चुके हैं और आप जुड़ चुके हो ssc एग्जाम, यानी जितने भी ssc एग्जाम की तैयारी करते हो या कह दें कोई भी एग्जाम की तैयारी करते हो, ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम, क्योंकि जितने भी प्रतियोगिता परीक्षा है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम है, सब में जीएस तो कॉमन रहेंगे ही रहेंगे, पूछेंगे। बस क्वेश्चन की जो लेवल है वो अप एंड डाउन होता है। मेरी आवाज अगर आप तक पहुंच रही है तो थंब दिखाना सर, बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है। क्या मैं दिख रहा हूं? मेरी आवाज आ रही है? आ रही ना मेरी आवाज? तो इसीलिए कहते हैं सर क्वेश्चन के लेवल को ना अप एंड डाउन होता है, चाहे आप ssc की बात कर लो या फिर रेलवे की बात कर लो, दिल्ली पुलिस की बात कर लो, यूपीएससी की बात कर लो। यूपीएससी में क्वेश्चन क्या होता है, स्टेटमेंट बेस्ड हो जाते हैं, जबकि हिस्ट्री, पॉलिटिक्स, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स रहता तो वही है, साइंस रहता तो वही है, है ना। तो gs t-20 जो पार्ट टू, कल आपने पार्ट वन देखा था, आज पार्ट टू देखेंगे। बीस सवाल, कोशिश करना नेगेटिव ना हो और बीस में से जितने भी सवाल बने बिल्कुल सही सही लगाना, बिल्कुल सही सही लगाना, ठीक है। और देखो कई सारे बच्चे पूछते हैं सर पांच हजार प्लस सवाल जो चल रहे हैं, हिस्ट्री पॉलिटी इंड हो गया, आप चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो, ज्योग्राफी चल रहा है बच्चे नवंबर के महीने में, साइंस और स्टैटिक एक साथ आ रहा है, इसके भी शेड्यूल में बहुत जल्द बता दूंगा कि किस किस डेट से शुरू हो रहा है। जब भी आपको ज्वाइन करने का मन हो, रेफरल कोड बाबा टेन यूज कर सकते हो। ऐसा ना हो कि सर एग्जाम नजदीक हो और एक सप्ताह पहले ज्वाइन करें तो कोई फायदा नहीं है। कम से कम एक महीना पहले ज्वाइन करोगे तभी आप कुछ कर पाओगे, क्योंकि जब तक आप मुझे समय नहीं दोगे मैं आपको बता नहीं पाऊंगा, ठीक है। तो जब भी आपको ज्वाइन करना हो, रेफरल कोड B A B A one zero Baba ten. इसके अलावे जो जनरल साइंस बायो पढ़ा रहा हूं बच्चे यहाँ, आप ये भी बैच ज्वाइन कर सकते हो, बहुत फायदा होगा आपको यहाँ, ठीक है। रेफरल कोड क्या यूज करेंगे, B A B A one zero Baba ten. सवाल नंबर वन कहता है the main pollutant in the smoke coming from cigarette. Cigarette से निकलने वाले धुएं में मुख्य प्रदूषक क्या होता है? Carbon monoxide and dioxide, carbon monoxide and nicotine, carbon monoxide and benzene, या ऑप्शन नंबर फोर क्या होगा? चलिए अलीसा चिनॉय का सवाल नंबर सोलह सही था, बहुत बढ़िया। नमस्ते, गुड इवनिंग, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे, जोहार। कौन, जल्दी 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 बताओ, क्योंकि अभी मैं आपको यहां पे क्विज भी करवा दूंगा ssc में, ठीक है बच्चे। तो क्या होगा, बिल्कुल आसान सवाल है, कार्बन मोनोऑक्साइड और बेंजीन। बेटा निकोटीन कैसे तंबाकू में पाए जाते हैं, निकोटीन तंबाकू में पाया जाता है निकोटीन। तो सिगरेट से निकलने वाले धुएं में मुख्य प्रदूषक पूछा, ना कि पूछा कि टोबैको में क्या होगा। टोबैको में निकोटीन होता है, बिल्कुल याद रखना, टोबैको में निकोटीन होता है। तो इस कारण से लालच में आके, लालच बुरी बला है, बिल्कुल याद रखना, निकोटिन मत मार देना, निकोटिन गलत होगा, निकोटिन गलत होगा, बिल्कुल याद रखना। क्या पूछा गया? प्रदूषक पूछा। निकोटिन प्रदूषक है क्या? निकोटिन प्रदूषक तो नहीं है, निकोटिन से हमें हल्का हल्का नशा आता है, निकोटिन से नशा आता है, फंस गए। तो सिगरेट से निकलने वाले धुएं में मुख्य प्रदूषक कार्बन मोनोऑक्साइड और बेंजीन है, कार्बन मोनोऑक्साइड और बेंजीन है, बिल्कुल याद रखना। जबकि the radioactive element polonium, रेडियोधर्मिता तो पोलोनियम भी, पोलोनियम 210 तंबाकू के धुएं में भी पाया जाता है, याद रखना। क्लियर है, समझ में आ गया? अरे भाई साहब, निकोटिन ना प्रदूषक नहीं है, निकोटिन प्रदूषक नहीं है, ये समझ लो ना पहले, क्यों नहीं समझते हो? समझा तो रहे हैं, निकोटिन प्रदूषक नहीं है, ठीक है। सिगरेट के अंदर भी तो टोबैको होता है, बिल्कुल टोबैको होता है, लेकिन ये प्रदूषक नहीं है ना, इससे हमें नशा मिलता है। समझा तो करो, कैसे समझाऊं आपको? Which of the following has been recognized as a mega diverse country? निम्नलिखित में से किसे मेगा डाइवर्स देश के रूप में मान्यता दी गई है? सिद्धार्थ सिंह, रामसार साइट अड़तीस नहीं है, यूनेस्को के लिस्ट में है ना, वो अड़तीस है। बेटा अपडेट करो अपने आप को, अपडेट कर लो। किसे मेगा डाइवर्स देश के रूप में मान्यता दी गई है? New Zealand, Australia, Nepal, Austria. सवाल नंबर दो, जल्दी जल्दी जल्दी। ऑस्ट्रेलिया को मेगा डाइवर्स देश के रूप में जानते हैं, ऑस्ट्रेलिया को मेगा डाइवर्स। ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड किससे अलग है जरा बताना? ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड को कौन अलग करता है? कौन अलग करता है या कौन जोड़ता है? जल्दी, कौन अलग करता है या कौन जोड़ता है? जल्दी जल्दी जल्दी। एक दिन ना रामसार साइट करा देंगे, परेशान ना होना, टेंशन ना लो। एक दिन रामसार साइट करा देंगे, परेशान ना हो, ठीक है। मेगा डाइवर्स देश राष्ट्रों का एक समूह है जिसमें पृथ्वी की जैव विविधता बायोडायवर्सिटी का 70% से अधिक हिस्सा शामिल है, जिसमें 1998 में संरक्षण अंतर्राष्ट्रीय द्वारा पहचाना गया है। <clears throat> ठीक है, तस्मान सी, क्या बात है, तस्मान सागर, बहुत बढ़िया। क्या होगा? तस्मान सागर। तस्मान सी ऑस्ट्रेलिया को न्यूजीलैंड से अलग करता है या जोड़ता है। तो संरक्षण अंतर्राष्ट्रीय के अनुसार उन सत्रह देशों में से एक है जो ज्यादातर उष्णकटिबंधीय या उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्र में मौजूद है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया मौजूद है।
ये देख सकते हो कौन कौन है, US, Mexico, Colombia, Ecuador, Venezuela, Brazil, Peru, Congo, South Africa, India, China, Malaysia, Indonesia, Australia, Papua New Guinea, Philippines, ये सब के सब मेगा डाइवर्स कंट्री हैं, सब के सब मेगा डाइवर्स कंट्री हैं। देख लेना आपके सामने है। कितने? सत्रह मेगा डाइवर्स कंट्री हैं। कितने हैं? सत्रह मेगा डाइवर्स कंट्री हैं। ठीक है, आपके सामने ये रहा। Which one of the following denotes water salinity gradient? निम्नलिखित में से कौन सा जल लवण प्रवणता को दर्शाता है? सवाल नंबर तीन, जल्दी। गुड इवनिंग मोनिका जी, क्यों वायरस वायरस कर रही हैं, क्यों वायरस वायरस कर रही हैं, क्या बात है, क्या हो गया, वायरस कौन आया है? कौन सा जल प्रवणता को दर्शाता है? हेल्कोक्लाइन। हेल्कोक्लाइन क्या होगा? हेल्कोक्लाइन। तो थर्मोक्लाइन क्या है? कि समुद्र के पानी का परत जिसमें पानी का तापमान तेजी से बढ़ती गहराई के साथ कम हो जाता है, वो थर्मोक्लाइन कहते हैं। समझना, थर्मोक्लाइन, थर्मल यानी टेम्परेचर, और सामान्य से बहुत खारा समुद्री जल के घनत्व के बीच के जो संक्रमण क्षेत्र है उसको हेल्कोलाइन कहते हैं। यानी जो बहुत खारा समुद्री जल का जो डेंसिटी है उसके बीच जो पानी का लेयर है उसके बीच, उसे हम हेल्कोलाइन कहेंगे, उसे हम हेल्कोलाइन कहेंगे, बिल्कुल याद रखना। ठीक है, जल के एक निकाय में सीमा जो एक ताजा ऊपरी परत को एक गहरी परत से अलग करता है उसी को हम हेल्कोलाइन कहते हैं। ठीक है, सवाल नंबर चार, एक मिनट रुक जाओ, मेरी टेक्निकल टीम देख रही है, रुक जाओ। कौन सी दांतेदार व्हेल की सबसे बड़ी प्रजाति है? Which of the following species is the largest of the toothed whales? Finback whale, नीली व्हेल, शुक्राणु व्हेल या हम्पबैक व्हेल? तो क्या होगा?
स्पर्म व्हेल, शुक्राणु व्हेल। क्या होगा? शुक्राणु व्हेल, स्पर्म व्हेल, ठीक ना। तो शुक्राणु व्हेल दांतेदार व्हेल की सबसे बड़ी प्रजाति है, साथ ही साथ महासागरों में सबसे बड़ा दांतेदार शिकारी है। नर की जो लंबाई देख रहे हो तिरपन फीट सोलह मीटर, लेकिन सबसे बड़ा बीस मीटर तक पहुंच सकता है, बीस मीटर तक पहुंच सकता है, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। ये देखो कैसे दिख रहा है स्पर्म व्हेल की तरह, बीस मीटर तक इसकी लंबाई पहुंच सकता है, ये बीस मीटर तक पहुंच सकता है, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। सौमेंद्र नाथ टैगोर द्वारा स्थापित पार्टी का क्या नाम है? What is the name of party founded by Soumendra Nath Tagore? Bharatiya Bolshevik party, revolutionary communist party, Bolshevik लेनिनवादी पार्टी या कट्टरपंथी डेमोक्रेटिक पार्टी? सवाल नंबर पांच, जल्दी। सौमेंद्र नाथ टैगोर द्वारा स्थापित पार्टी का क्या नाम है? Revolutionary communist party, revolutionary communist party. अगर बात करें सर इसकी स्थापना कब हुई, तो revolutionary communist party of India, जिसे आरसीपीआई के नाम से जानते हैं, एक पॉलिटिकल पार्टी थी बच्चे, जिसका नेतृत्व सौमेंद्र नाथ टैगोर कर रहे थे। 1948 में इस पार्टी का विभाजन, इस 1948 में का विभाजन से उभरा था, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। हिरण्यगर्भ नामक एक अनुष्ठान किसने किया था? Who performed the ritual called Hiranyagarbha? Mayur Sharman, Harishchandra, Harichandra, Danti Durga या हर्षवर्धन? सवाल नंबर सिक्स, जल्दी। सवाल नंबर सिक्स, हिरण्यगर्भ नामक एक अनुष्ठान किसके द्वारा किया गया? दंती दुर्ग के द्वारा किया, जिसने राष्ट्र जिसने राष्ट्रकूट की स्थापना की, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की। राष्ट्रकूट वंश का फाउंडर कौन था? दंती दुर्ग था। हर्षवर्धन से याद होगा आपको, पहली बार इसने कुंभ मेला का आयोजन किया था प्रयाग में। पहली बार इसने प्रयाग में, यानी प्रयागराज जो आज है इलाहाबाद, प्रयाग में कुंभ मेला का आयोजन। तभी से प्रत्येक साल, प्रत्येक पांच साल या बारह साल कह दो, चार स्थानों पर कुंभ मेला का आयोजन किया जाता है, कुंभ मेला का आयोजन किया जाता है। तो दंती दुर्ग ने अपने चालुक्य अधिपति को उखाड़ फेंका और हिनर हिरण्यगर्भ नामक एक अनुष्ठान किया, यानी यज्ञ किया, जिसका अर्थ होता है स्वर्णगर्भ। ऐसा इसलिए किया क्योंकि वे बलि के पुनर्जन्म को क्षत्रिय मानते हैं, ठीक है। आगे देखो, गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स के रूप में किसने संबोधित किया? Churchill, Attlee, Mountbatten, Simon. सवाल नंबर सात, जल्दी।
गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स किसने कहा? विंस्टन चर्चिल या क्लीमेंट एटली, माउंटबेटन या साइमन? सवाल नंबर सात। हर्षवर्धन के समय वेनसांग आया था, क्या बात, क्या बात है, जल्दी। तो गांधी जी को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहा था माउंटबेटन ने। किसने कहा? माउंटबेटन ने। जबकि चर्चिल ने क्या कहा था? विंस्टन चर्चिल ने, याद है, अर्धनग्न फकीर। जबकि एटली भारत की आजादी के समय प्रधानमंत्री कौन था? क्लीमेंट एटली था। साइमन कमीशन 1927 में स्थापना होता है, 1928 में भारत आया था, जिसे व्हाइटमैन कमीशन कहा गया था। ठीक है, माउंटबेटन स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल, स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल माउंटबेटन था, बिल्कुल याद रखना। निम्नलिखित में से किस सत्र के लिए कांग्रेस ने अपनी पहली महिला अध्यक्ष चुनी? कलकत्ता 1917, गया 1922, कानपुर 1925, लखनऊ 1916। सवाल नंबर आठ, जल्दी। चर्चिल और माउंटबेटन में गलती कर बैठे आप, आज तो बहुत खुश होंगे, आज तो बहुत खुश होंगे गलती करके। तो कांग्रेस ने अपनी पहली महिला अध्यक्ष चुनी कलकत्ता 1917 में, किसे? एनी बेसेंट। जबकि 1925 में सरोजनी नायडू। देख लो फंस गए राकेश कुमार साहब, राकेश कुमार साहब स्टॉप स्टॉप, गाड़ी धीरे धीरे। 1925 ना होगा, पहले 1917 होगा, क्योंकि अपनी पहली महिला अध्यक्ष पूछा है, भारतीय ना पूछा है। स्टॉप स्टॉप राकेश साहब स्टॉप। 1922 में सी आर दास अध्यक्षता किया गया में, और लखनऊ 1916 अंबिका चरण मजुमदार, अंबिका चरण मजुमदार। लोकहितवादी उपनाम से किसे जाना जाता है? गोपाल हरि देशमुख, महादेव गोविंद रानाडे, ज्योतिबा फूले, बाल गंगाधर तिलक। सवाल नंबर नाइन, जल्दी। कर बैठे गलती, कितनी बार पढ़ा चुके हैं, जल्दीबाजी में कर बैठते हो गलती। हाँ मनीषा जी, इंडिया होगा तब तो, इंडियन होगा तब तो, भारतीय होगा तब तो। गोपाल हरि देशमुख को लोकहितवादी के नाम से जानते हैं। और ज्योतिबा फूले याद होगा आपको, जिसने, अच्छा जरा बताओ आप ही से जाने, ज्योतिबा फूले ने किसकी स्थापना की है? ज्योतिबा फूले ने किसकी स्थापना की? जल्दी। महादेव गोविंद रानाडे ये गुरु थे किसके? तो बाल गंगाधर तिलक के नहीं, किसके? तो याद करो गांधी जी का जो पॉलिटिकल टीचर बनारस अधिवेशन में जिन्होंने अध्यक्षता किया, सत्य शोधक समाज, निमी किट्टू का जवाब बहुत बढ़िया, सत्य शोधक समाज, ट्रिपल एस, ट्रिपल एस। अच्छा, महादेव गोविंद रानाडे किसके टीचर थे? महादेव गोविंद रानाडे किसके टीचर थे? जल्दी। अरे गोपाल कृष्ण गोखले साहब थे गांधी जी के, और गोपाल कृष्ण गोखले साहब के पॉलिटिकल टीचर महादेव गोविंद रानाडे थे, तो समझना पड़ेगा, ठीक है। गोपाल हरि देशमुख, जिन्हें लोकहितवादी के नाम से जानते हैं, 1880 में एक न्यायाधीश और गवर्नर जनरल काउंसिल के सदस्य थे, ठीक है। राष्ट्रीय आत्मनिर्भरता के एक मतदाता के रूप में उन्हें 1876 में दिल्ली दरबार में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। दिल्ली दरबार हुआ था 1876 में, एक बार 1911 में हुआ था, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। कौन सा राज्य गरीबों को मुफ्त इंटरनेट प्रदान करेगा? मध्य प्रदेश, कर्नाटक, केरल, गोवा। सवाल नंबर 10, जल्दी, सवाल नंबर 10। तो कौन सा राज्य गरीबों को मुफ्त इंटरनेट प्रदान करेगा? केरल। भाई केरल में होते तो आपको मुफ्त इंटरनेट मिलता और आसानी से क्लास देख सकते थे, जो भी आप देखोगे। नहीं तो केरल में मुफ्त इंटरनेट प्रदान किया जाएगा गरीबों को। केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने घोषणा की है कि Kerala fibre optic network project परियोजना जो गरीबों को मुफ्त इंटरनेट सुविधा प्रदान करेगी, दिसंबर 2020 से ये शुरू हो जाएगा। बंगाल में 1924 का तारकेश्वर आंदोलन किसके खिलाफ था? मंदिरों में भ्रष्टाचार, हिंसा, ब्रिटिश या सांप्रदायिकता के खिलाफ। सवाल नंबर 11, जल्दी, क्या होगा? तो उन्नीस सौ बंगाल में 1924 में तारकेश्वर आंदोलन, मंदिरों में भ्रष्टाचार, सोचो उस समय भी करप्शन था, बताओ 1924 में उस समय भी करप्शन था मंदिर में, उन्हीं के खिलाफ आंदोलन चला था बंगाल में 1924 में, ठीक है। तो कलकत्ता में 1924 का तारकेश्वर आंदोलन, तारकेश्वर शिव मंदिर के भ्रष्ट पुजारी के खिलाफ आंदोलन छेड़ा गया था। मंदिर के फंड के दुरुपयोग और सरकारी कर्मचारी की पत्नी के साथ व्यभिचार का आरोप लगा पुजारी पर लगाया गया था। सोचो उस समय। कौन सी दुनिया की सबसे पुरानी और गहरी झील है? Baikal, Superior, Victoria, Winnipeg. सवाल नंबर 12, जल्दी, सवाल नंबर 12, जल्दी बताओ क्या होगा। सवाल नंबर 12 बच्चे, कौन सी दुनिया की सबसे पुरानी और गहरी झील है? सबसे पुरानी और गहरी झील क्या होगा? बैकाल। क्या होगा? बैकाल।
तो दुनिया की सबसे पुरानी और गहरी झील की बात करें बैकाल, बैकाल झील दुनिया का सबसे बड़ी ताजे पानी की झील, दुनिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील। या रूस के कहां पर बच्चे? साइबेरिया में स्थित है। उन्नीस सौ छियानवे से इसे यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल घोषित किया है। बैकाल झील दुनिया की सबसे पुरानी और सुपीरियर लेक दुनिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। सुपीरियर लेक दुनिया की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है, जो साइबेरिया में बैकाल झील और पूर्वी अफ्रीका में तंगानिका झील के बाद तीसरा सबसे बड़ा है। कौन सा रेगिस्तान दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है? सवाल नंबर तेरह, जल्दी जल्दी बच्चे, सवाल नंबर तेरह। तो दक्षिणी गोलार्ध में जो स्थित है वो कौन है? कालाहारी, गोबी, मंगोलिया, सहारा, अफ्रीका, ये उत्तरी गोलार्ध में। तो दक्षिणी गोलार्ध में कालाहारी, जरा बताओ कालाहारी किस देश में है? तो कालाहारी बच्चे आपको याद होगा कि दक्षिणी गोलार्ध के रेगिस्तान जो पृथ्वी के निचले आधे हिस्से में है, दक्षिण अमेरिका में अटाकामा चिल्ली में, पेटागोनिया अफ्रीका में नामीब और कालाहारी ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट सैंडी, ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट सैंडी। ठीक है, नेक्स्ट सवाल, गोबी रेगिस्तान पूर्वी एशिया में एक बड़ा रेगिस्तान है जो कहां? पूर्वोत्तर चीन और मंगोलिया के कुछ हिस्से में शामिल है। और चिहुआहुआन रेगिस्तान उत्तरी मैक्सिको और दक्षिण पश्चिम संयुक्त राज्य अमेरिका के कुछ हिस्सों को कवर करता है जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर उत्तरी गोलार्ध में मौजूद है। किस देश का नाम चालीस जनजातियों का देश है? जल्दी, चालीस जनजातियों का देश क्या होगा बच्चे? चालीस जनजातियों का देश, जल्दी। बहत्तर बारह चौवन। किस देश का नाम चालीस जनजातियों का देश है? किर्गिस्तान। क्या होगा? किर्गिस्तान, कजाकिस्तान नहीं होगा, बिल्कुल याद रखना। किर्गिस्तान। सीनू चौधरी का जवाब सही है, यशवंत का जवाब सही है, बहुत बढ़िया। रोबिन चौधरी का जवाब सही है, शशि का जवाब सही है, किर्गिस्तान।
बहत्तर बारह चौवन ये कोड है अभी Unacademy पे, बिल्कुल तीस क्वेश्चन के क्विज हैं। किर्गिस्तान शब्द का अर्थ होता है हम चालीस जनजातियां। इस देश के महान योद्धा और स्वतंत्रता सेनानी ने विदेशी हमलों से बचने के लिए अपनी चालीस जनजातियों को एकजुट किया और अपना कुर्बान दे दिया, अपना कुर्बान दे दिया। किर्गिस्तान इज करेक्ट, ठीक है। कजाकिस्तान राजधानी नूर सुल्तान, मुद्रा कजाकिस्तान ये आपके सामने। किर्गिस्तान राजधानी बिश्केक, मुद्रा सोम। तजाकिस्तान राजधानी दुशांबे, मुद्रा सोमोनी। उज्बेकिस्तान ताशकंद सोम। आगे जल्दी सवाल नंबर पंद्रह, भारत के निम्नलिखित में से कौन सी झील जम्मू कश्मीर में स्थित है? चलिए अलीसा, अलीसा का भी जवाब सही है। अच्छा दो बार क्यों लिखा आपने अलीसा अलीसा? जल्दी। चलिए मनीषा का भी जवाब सही था, बहुत बढ़िया। भारत के निम्नलिखित में से कौन सी झील जम्मू कश्मीर में स्थित है? फुलझार, कोलेरू, अंचार, हमीरसर। सवाल नंबर पंद्रह, अंचार बहत्तर बारह चौवन ये कोड है। अंचार लैक झील जम्मू कश्मीर में है। कोलेरू भैया कहाँ? दक्षिण भारत चले जाओ। कोलेरू, कोलेरू दक्षिण भारत, कहाँ गलती करते हो? तो अंचार झील की बात करें, जम्मू कश्मीर के शहर सौरा इलाके के पास स्थिति है और प्रसिद्ध डल झील के साथ आमिर खान नाला के माध्यम से जुड़ा है। सोचो, आमिर खान नाला के माध्यम से जुड़ा है। संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद कहता है कि स्पीकर के पास वोटों की समानता के मामले में एक निर्णायक वोट होगा, कास्टिंग वोट होगा, कास्टिंग वोट होगा। जल्दी, बहत्तर बारह चौवन ये कोड आपके, फिर से मैं बता दूं, भूल जाते हो ना। आंध्र प्रदेश में कोलेरू, क्या बात है। हाँ कोलेरू तो आंध्र प्रदेश में डियर। तो कास्टिंग वोट बच्चे हंड्रेड, सौ नंबर डायल करो, पुलिस को बुलाओ। नहीं नहीं नहीं, ये कास्टिंग वोट है। क्या ये कास्टिंग वोट है? बिल्कुल याद रखना, कास्टिंग वोट यानी वोट जो लोकसभा स्पीकर जो मत का यूज करता है ना, उसे हम कास्टिंग वोट कहते हैं। ये तब होगा जब वोट बराबर हो जाएंगे पक्ष और विपक्ष के। आर्टिकल नंबर 100। हालांकि सदन का सदस्य स्पीकर मतदान कभी नहीं करता है, तब करेगा जब वोट बराबर होगा।
ठीक है, सभापति और उपसभापति तथा अध्यक्ष और वेतन, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के वेतन और भत्ते, यानी राज्यसभा की बात करता है ये। राज्यसभा के सभापति और उपसभापति तथा लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का वेतन आर्टिकल सत्तानवे, संसद का सचिवालय आर्टिकल अट्ठानवे, सदस्यों द्वारा शपथ और प्रतिज्ञान अनुच्छेद निन्यानवे। ठीक है, आई बात समझ में? चलो आई बात समझ में। किस राज्य में लोकायुक्त का कार्यालय पहली बार स्थापित किया गया था? जल्दी जल्दी जल्दी। किस राज्य में लोकायुक्त का कार्यालय पहली बार स्थापित किया गया था? रुक जाना बच्चे, एक मिनट रुकना। किसने 103 कहा था? याद करो किसने 103 कहा था, जल्दी भाई। सबसे पहले लोकायुक्त का कार्यालय कहां बनाया गया था? महाराष्ट्र में। कहां पे? सबसे पहले महाराष्ट्र। और सबसे टफ लोकायुक्त कहां है? तो कर्नाटक में, याद रखना। कहां पे? कर्नाटक में, याद रखना। सबसे टफ लोकायुक्त कर्नाटक में है। उन्नीस सौ इकहत्तर में लोकायुक्त और उप लोकायुक्त अधिनियम के माध्यम से लोकायुक्त की संस्था शुरू करने वाला महाराष्ट्र पहला राज्य था, पहला राज्य था। और इस वर्ड का यूज किया गया सबसे पहले डॉक्टर एल एम सिंघवी ने। किसने यूज किया? डॉक्टर एल एम सिंघवी ने। ठीक है, स्वीडन में पहली बार लोकपाल का उद्घाटन किया गया था सबसे पहले कहां? स्वीडन में। किस संवैधानिक संशोधन द्वारा केंद्रीय मंत्रियों की संख्या लोकसभा के कुल सदस्यों की संख्या का पंद्रह परसेंट तक सीमित कर दी गई है? जल्दी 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 जल्दी, क्या होगा जल्दी बताओ। नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट, इक्यावनवा इक्यानवेवा संविधान संशोधन से सदस्यों की कुल संख्या का पंद्रह परसेंट तय कर दी गई है मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा में। नाइन्टी फर्स्ट, ठीक है, नाइन्टी फर्स्ट। तो इक्यानवेवा संविधान संशोधन 2003 में होता है और तय कर दिया गया कि लोकसभा की कुल संख्या का पंद्रह परसेंट से अधिक प्रधानमंत्री सहित कुल मंत्रियों की संख्या नहीं होगी। ठीक है, और यही हाल राज्य में भी होगा बच्चे, यही हाल राज्य में भी होगा, याद रखना, राज्य में भी यही हाल है। बिहार, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल का नाम बताना है जिनका हाल ही में निधन हो गया था, जिन्होंने 24 जुलाई 2009 से 8 मार्च 2013 तक बिहार के राज्यपाल के रूप में काम किया था। उत्तर प्रदेश में आठ साल। बहुत बढ़िया सोनू जी, जल्दी।
तो क्या होगा ये? देवानंद कुंवर, देवानंद कुंवर साहब थे 2013 तक बिहार के राज्यपाल, जिनकी मृत्यु हो गई थी। उस देश का नाम बताइए जिसने हाल ही में नाबालिगों द्वारा किए गए अपराधों के लिए मृत्यु दंड को समाप्त कर दिया है। जल्दी। कोड बहत्तर बारह चौवन, बहत्तर बारह चौवन कोड याद रखना, कोड याद रखना बहत्तर बारह चौवन। तो सऊदी अरब, सऊदी अरब किसने समाप्त कर दिया? सऊदी अरब ने समाप्त कर दिया, ठीक है। किसने? सऊदी अरब ने। तो सऊदी अरब के किंग सलमान ने एक शीर्ष अधिकारी के बयान के अनुसार नाबालिगों द्वारा किए गए अपराधों के लिए मौत की सजा को समाप्त करने का आदेश दिया है। बहत्तर बारह चौवन ये कोड है Unacademy पे। अभी तीस सवाल के क्विज हैं, तीस सवाल के, ठीक है। तो ये था आज का सेशन। कोड याद रख लो, फिर से मैं बता दूं, बहत्तर बारह चौवन, seven two one two five four, seven two one two five four, ठीक है। अभी सर एक कोर्स चल रहा है बच्चे Unacademy पे, पांच हजार प्लस सवालों की सीरीज एनटीपीसी का, आप चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो, बहुत फायदा होगा यहाँ पे, बहुत फायदा होगा एनटीपीसी के लिए। और अगर आपको लगता है सर मैं बिल्कुल डिटेल में पढ़ाना चाहता हूं तो आप ज्वाइन कर सकते हो फंडामेंटल कोर्स, जहां मैं बायो पढ़ा रहा हूं अभी। रेफरल कोड क्या यूज करेंगे? बाबा टेन। इसके अलावे जब भी आपको ज्वाइन करने में परेशानी हो, कैसे ज्वाइन करें, सबसे पहले Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करें, उसे ओपन करें, मोबाइल नंबर डालें अपना, मोबाइल नंबर डालने के बाद अपना गोल सेलेक्ट करें, रेलवे एग्जाम या SSC एग्जाम। इसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद पूछा जाएगा कितने मंथ का, तो मैं हमेशा कहता हूं सर कम से कम बारह महीने के लिए जुड़ना बच्चे, तभी फायदा होगा। कोड क्या है? कोड आपके लिए देख सकते हो बहत्तर बारह चौवन ये कोड है। अभी Unacademy जुड़ना, बहुत मजा आएगा बिल्कुल टेस्ट में, थर्टी क्वेश्चंस, ठीक है। तो जैसे रेफरल कोड यूज करते हो सर दस परसेंट <clears throat> दस परसेंट का रिबेट हो जाता है ये कोड से। अगर सेशन अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप पहली बार जुड़े हैं इस चैनल को तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नए सेशन में, तब तक के लिए।